Personality Trait Theories की जब हम बात करते हैं तो पर्सनैलिटी की ट्रेट्स की हम बात कर रहे हैं। अब इसको मुख्तलिफ थेरिस्ट ने, मुख्तलिफ साइकोलॉजिस्ट ने डिफरेंटली एक्सप्लेन किया है कि वो कौन सी ट्रेट्स हैं जो कि इंसान की पर्सनैलिटी को स्टेबल और अट्रैक्टिव बनाती हैं। अब यहाँ पे जो मुख्तलिफ थेरीज़ आई, किसी ने इसको सेंट्रल ट्रेट के साथ डिस्कस किया, किसी ने इसको जनरल ट्रेट्स के साथ डिस्कस किया, किसी ने कोर कॉम्पिटेंसीज बताई, किसी ने कहा जी ये कार्डिनल जो है वो जो इसकी ट्रेट्स हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि वो आ, कुछ हेरिडिटरी फैक्टर से इंसान जो है वो ट्रेट्स लेके आता है कि ये तो जी इसकी नेचर ही ऐसी है। नेचर क्या चीज़ है और क्या ट्रेट्स हैं जो किसी पर्सनैलिटी को स्टेबल बनाती हैं, अट्रैक्टिव बनाती हैं। अ, अगर हम इस बहस में ना भी जाएं, you can imagine, generally अगर हम इमेजिन करें, आप अच्छी पर्सनैलिटी पॉजिटिव पर्सनैलिटी को कहते हैं या आप अच्छी पर्सनैलिटी अच्छी डील करने वाली पर्सनैलिटी को कहते हैं, तो आपके यहाँ डेफिनेशन पर्सनैलिटी की क्या है, ये भी सोचने की बात है। कि आपको जो थेरी बता रही है, क्या आपको जो किताब बता रही है, क्या आप उस पर्सनैलिटी की डेफिनेशन से एग्री करते हैं, या जो आपका इंटरेक्शन है सोसाइटी में, जिस पर्सनैलिटी के साथ जिस किस्म का आपका इंटरेक्शन है, आप उसको उसी तरह डिफ़ाइन कर रहे हैं। आपके ख्याल में अच्छी पर्सनैलिटी की डेफिनेशन क्या होगी? लेकिन ये सारी बहस जो है ये मुख्तलिफ थेरिस्ट ने की और उन्होंने देखा कि मुख्तलिफ ट्रेट्स जो हैं वो इंसान की पर्सनैलिटी को कंप्लीट करती हैं। तो personality word is controversial and this concept it was controversial, क्योंकि थेरिस्ट जो हैं वो किसी एक डेफिनेशन के ऊपर मुत्तफ़िक नहीं हो रहे थे। तो फिर ये बिग फाइव का एक मॉडल पेश किया गया जिसमें कहा गया कि ये जो पांच ट्रेट्स हैं ये किसी भी इंसान की पर्सनैलिटी को स्ट्रॉन्ग, पॉजिटिव या स्टेबल शो करती हैं। अब वो कौन सी ऐसी ट्रेट्स हैं जो कि किसी पर्सनैलिटी को स्ट्रॉन्ग शो करती हैं? उसमें सबसे पहले एक्सट्रोवर्जन है। एक्सट्रोवर्जन का मतलब ये है कि we have socialization need, we want to interact with people, we want to make relations with people, we want to deal with people. So extroversion means that it is a natural tendency or trait of the any human. So a man cannot live without humans. That is uh, the you know desire, wish or uh, trait of the personality कि वो लोगों के साथ इंटरेक्ट करना चाहता। अब इंटरेक्ट करने का तरीका क्या होगा जिससे उसकी पर्सनालिटी को लोग अच्छा समझेंगे?
इंटरेक्ट करेंगे तो वो लोग जो गिव एंड टेक पे चलते हैं और कहते हैं कि जी मुझे ही सर्व करना चाहिए ज़्यादा और मुझे जो है लोगों से एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए, उस पर्सनालिटी को लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। तो ये एक्सट्रोवर्जन में आएगा जब आप लोगों से एक्सपेक्टेशंस नहीं रखेंगे और लोगों को सर्व करने में ज़्यादा खुशी महसूस करेंगे, तो ये वाली पर्सनैलिटी को वो कह रहा है कि स्टेबिलिटी की निशानी है। फिर अग्रीएबलनेस है कि आप कोऑपरेटिव हैं, आप एग्री करते हैं बहुत ज़्यादातर मामलात में लोगों के साथ, झगड़ा नहीं करते। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन तो एक नेचुरल टेंडेंसी है, लेकिन आप हर बात पे अपनी मनवाने की कोशिश नहीं करते, बल्कि आप लोगों के साथ मिल के चलना चाहते हैं, इसलिए आप उनको मेजर डिसीजंस में एग्री करते हैं। फिर तीसरी चीज़ है जी कॉन्शियसनेस, एक्टिव पार्ट करते हैं आप, एक्टिवली रोल जो है अपना प्ले करते हैं सोसाइटी में, अपने फैमिली मैटर्स में, अपने फ्रेंड्स के साथ। अपने आप को ये नहीं कि मुझे तो कुछ पता नहीं, जो तुम डिसाइड करना चाहते हो वो करो। मजबूत पर्सनैलिटी जो होती है वो डिसीजन मेकर होते हैं, डिसीजन टेकर होते हैं। तो यहाँ वो बात करें जी कॉन्शियसली, एक्टिवली जब आप अपना रोल प्ले करते हैं किसी भी चीज़ के लिए, तो ये भी एक मजबूत पर्सनैलिटी की एक निशानी है। उसके बाद इमोशनल स्टेबिलिटी क्या है, इमोशंस को कंट्रोल करना, इमोशनल इंटेलिजेंस का लफ्ज़ भी हम इस्तेमाल करते हैं कि where to cry and where to smile, where to laugh. अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है, चाहे कोई एक बात आपको बुरी भी लग रही है, तो लोगों की वेलफेयर के लिए, लोगों का ख्याल करने के लिए आप अपने इमोशंस को काफ़ी कंट्रोल कर लेते हैं। तो अच्छे अखलाक वाला इंसान वाइडली एक्सेप्टेड है। जो अग्रेसिव है और डिप्रेसिव है, लोगों को जो है क्रिटिसाइज़ करने वाला है, उसको जो है हमारी सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करती इस तरह से। और मजबूत पर्सनालिटी के अंदर स्टेबिलिटी के लिए आपके अंदर जो है इमोशनल स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। लास्ट है जी ओपननेस टू एक्सपीरियंस के जितनी इनोवेशंस और डिस्कवरीज हुई हैं इस डिज़ायर की वजह से, इस ट्रेट की वजह से हुई हैं कि the person who is always you know wonders what to do and where to do and how to do, then he or she will learn new skills and they are ever ready to learn new skill. ऐसे लोग जो होते हैं ना थ्रिलिंग और एडवेंचरस, ये बड़े पसंद किए जाते हैं सोसाइटी में, और ये एडवेंचरस और थ्रिलिंग लोग जो हैं यही इनोवेशंस लेके आते हैं। तो इसलिए ये जो एक ट्रेट है ओपननेस टू एक्सपीरियंस, ये भी इंसान की नेचुरल एक टेंडेंसी, मोटिव है कि वो एक नई चीज़ों को जो है वो एक्सप्लोर करना चाहता है। तो एक्सप्लोरर्स जो हैं ये भी इंसानों के साथ बड़ा मिलने में खुशी महसूस करते हैं। लोग भी जो हैं इनके थ्रिल और इनकी जो है वो एडवेंचरसनेस की वजह से इनको पसंद करते हैं। So that is also a part of the strong and stable personality.